Hello everyone, I am Sourabh Agrawal, your IIT-JEE NEET and Foundation faculty. तो इस टाइप के लेडर वाले क्वेश्चन आपने बहुत सारे किए होंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी में, जहां पर चीजें रिपीट होती थी, two four two four two four two four repeat होते रहती थी। तो उस टाइप के infinite Ladder वाले आपने बहुत सारे क्वेश्चंस किए होंगे। लेकिन अगर आप यहां पर ध्यान से देखोगे तो two four four eight eight sixteen तो बढ़ते जा रहा है, डबल होते जा रहा है Resistance, और ये इन्फाइनाइट तक ये कहानी चल रही है। तो इसका आर इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे? मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, दोनों तरीके को लास्ट तक जरूर देखना, ठीक है? क्योंकि अगर एक तरीका आपको नहीं चमका तो आपको हो सकता है दूसरे तरीके से ये क्वेश्चन चमक जाए। और वैसे भी मैं आपको जो दूसरा क्वेश्चन तरीका बताऊंगा वो ज्यादा you know आपके लिए बहुत शॉर्टकट होगा, बहुत शॉर्ट ट्रिक होगा और इजीली आपको उसको समझने में आसानी जाएगी, ठीक है? तो पहले अपन चलते हैं भैया प्रॉपर पूरा एक मेथड से, ठीक है, सिमेट्रिक वाले मेथड से, फिर उसके बाद अपन कॉमन सेंस वाले मेथड से देखेंगे। तो एक एग्जांपल ले लो। इस एग्जांपल में अगर आप देखोगे तो इस हॉरिजॉन्टल वाली लाइन के पूरे ऊपर और नीचे सिमेट्री है। देखो जैसे Resistance ऊपर वैसे नीचे, यहां पर टू are फिर नीचे टू are, यहां से आर आर जुड़े हुए हैं आर आर, मतलब अगर इस पॉइंट में अगर आप एक मिरर रख दो तो सेम उसका मिरर इमेज ऊपर बना हुआ है। Are you getting my point? तो इस लाइन के अबाउट पूरी सिमेट्री है। तो आप क्या बोलोगे, जो करंट यहां ऊपर जाएगा वही करंट यहां नीचे जाएगा, जो Resistance ऊपर वही Resistance नीचे, मतलब जो पोटेंशियल डिफरेंस यहां वही पोटेंशियल डिफरेंस यहां। इसका मतलब क्या? इसका मतलब कि भाई साहब जो पोटेंशियल इस पॉइंट का है मालिक, इस पॉइंट का भी वही पोटेंशियल होगा। तो अगर दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल सेम है तो एक तार लगा दो, करंट तो नहीं फ्लो करने वाला ना, सेम पोटेंशियल है तो, तो तार लगाओ या मत लगाओ एक ही बात है। तो भैया आपने बोला चलो भैया एक तार लगा देते हैं, आप बोल रहे हो तो सेम वैसे ही अगर आप देखोगे तो जो करंट यहां से आ रहा है वही करंट यहां से, मतलब जो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस वही इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, मतलब जो इस पॉइंट का पोटेंशियल वही इस पॉइंट का पोटेंशियल। तो भैया फिर तार लगा दो इन दोनों के बीच में, लगा सकते हैं, क्यों? क्योंकि करंट तो फ्लो करना ही नहीं है, सेम पोटेंशियल है, तो आपने लगा दिया। अब देखो सीआईडी वाला दिमाग चलाओ, दया कुछ तो गड़बड़ है क्या? इस Resistance को और इस Resistance का देखो, ये वाला एंड भी जुड़ा हुआ है और ये वाला एंड भी जुड़ा हुआ है, इसका मतलब क्या, ये दोनों Resistance पैरेलल में। इस Resistance को इस Resistance को देखो, दोनों Resistance का एक ये वाला एंड आपस में जुड़ा हुआ है और ये वाला एंड भी ग्रीन वाले वायर से जुड़ा हुआ है, मतलब ये दोनों Resistance भी पैरेलल में। ये टू are वाले को देखो, एक ये टू are और नीचे वाला टू are, एक ये रेड कलर के वायर से जुड़ा हुआ है और एक ग्रीन वाले के, मतलब ये टू are और ये टू are भी पैरेलल में। मतलब क्या, जब भी इस टाइप की सिमेट्री हो तो आप इस पूरे के पूरे क्वेश्चंस को ऐसे फोल्ड कर सकते हो, इस पूरे के पूरे यहां के Resistance को ऐसे फोल्ड कर सकते हो। तो देखो क्या बन जाएगा आपका इसका फोल्ड करने के बाद, फोल्ड करने के बाद आपका Resistance बन जाएगा कुछ ऐसा, सिर्फ इतना। वाह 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 वाह, मजा आ गया। ठीक है, तो देखो ये आर और ये आर पैरेलल में कितना बन जाएगा, आर बाई टू। ये टू आर, ये टू आर पैरेलल में कितना बन जाएगा, आर। सेम वैसे ये आर, ये आर बन जाएगा आर बाई टू। सेम वैसे ये आर बाई टू, सेम वैसे ये आर बाई टू, और ये तो थे ही टू आर और two R. Are you getting my point? मैं ये पूरा क्वेश्चन को पूरा नहीं करके दिखा रहा हूं आपको, मैं यहां पर खाली क्या बताना चाह रहा था कि जब सिमेट्रिक है तो यहां पर अपन ने वायर लगा दिया और ये पूरा का पूरा क्वेश्चन फोल्ड हो गया। ओके, तो सेम वही क्वेश्चन अपन यहां पर करेंगे, यही कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट जो मैंने अभी आपको बताया ये अभी अपन अप्लाई करेंगे अपने क्वेश्चन में। ठीक है, तो अपना क्वेश्चन <coughs> जो था उसी टाइप का मैंने लिया एक circuit, four R eight R eight R sixteen R, जो डबल होते जा रहा है। सेम वैसे ही four R eight R eight R sixteen R, एकदम सेम। तो जैसी सर्किट ऊपर है वैसे की वैसी सर्किट नीचे है। यस और नो? अरे देख लो ना बाबा, जो सर्किट ऊपर है वही सर्किट नीचे है। तो क्या मैं बोल सकता हूं जो करंट यहां जाएगा वही करंट यहां जाएगा? तो जो पोटेंशियल डिफरेंस यहां होगा वही यहां पर होगा। क्यों? क्योंकि Resistance भी सेम और करंट भी सेम। तो मतलब भाई साहब इन दोनों पॉइंट को आप जोड़ सकते हो, तो ये दोनों फोर और फोर किसमें हो गए, पैरेलल में। ठीक है, चलो, और ये और ये तो है ही आपस में जुड़ा हुआ है ही एक वायर से, मतलब कि ये एट और ये एट भी क्या हो गए, पैरेलल में। ठीक है, सेम वैसे ही आप बोल सकते हो कि ये पॉइंट और ये पॉइंट का पोटेंशियल सेम होगा, तो ये दोनों पॉइंट को आप जोड़ सकते हो एक वायर से। तो मतलब क्या, अगेन इस लाइन के अबाउट ये पूरा का पूरा सिस्टम फोल्ड हो जाएगा। तो ये four R four R parallel में तो कितना हो जाएगा, टू आर। देखो इक्विवेलेंट सर्किट बनाओ भाई साहब, गलती मत करना, ठीक है, आराम से। तो ये फोर आर, ये फोर आर बन जाएगा आपका टू आर. ये four eight R eight R कितना बन जाएगा, पैरेलल में जब दो Resistance सेम होते हैं तो कितने हो जाते हैं, आधे, फोर आर. फिर again eight R eight R कितना बन जाएगा आपका, फोर आर. फिर again sixteen R sixteen R आपका कितना बन जाएगा, एट आर. तो अगर आप देखोगे कि अगर आप इस पूरे का Resistance मानते हो, इस पूरे का Resistance मानते हो आर, इस पूरे का Resistance मानते हो आर, तो ये दोनों पैरेलल में है, तो इनका इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, आर बाई टू। तो यहां पर पूरा जो आपका आर इक्विवेलेंट है वो हो जाएगा आर बाई टू। क्या आप बोल सकते हो, <clears throat> क्या ये बात आप बोल सकते हो कि अगर इस पूरे का Resistance आपने ए आर माना और इस पूरे का Resistance अगर आपने आर माना, तो इन दोनों का जो इक्विवेलेंट है दोनों पैरेलल में है। ये दोनों पॉइंट के अबाउट देखो, ये पूरा आर भी उस दोनों पॉइंट के अबाउट है और इसी दोनों पॉइंट के अबाउट ये पूरा आर है, तो ये दोनों आर पैरेलल में है, तो इन दोनों का आर इक्विवेलेंट हो जाएगा आर बाई टू। और सर्किट देखो क्या बन गई, two R four R four R eight R, वही जो क्वेश्चन दिया था। मतलब इसका मतलब अगर इस पॉइंट और इस पॉइंट के अबाउट अगर आप आर मानते हो, टोटल आर इक्विवेलेंट इस पूरे का, ये पूरे सर्किट का भाई साहब यहाँ से लेके यहाँ तक की पूरी सर्किट का आर इक्विवेलेंट, यहाँ पर अगर आप आर मानते हो तो यहाँ का आर इक्विवेलेंट कितना आएगा, आर बाई टू। पिछले वाले क्वेश्चन में देखो four R eight R eight R sixteen R, मतलब कि four R eight R eight R sixteen R, यहाँ तक का अपन ने आर माना था, तो ऐसे आर आर दो को मिला के क्या बन गया था, यहाँ तक का बन गया था आर बाई टू। देखो ये जो आया था आपका, ये जो यहाँ पर आया था वो क्या आया था, two R four R four R eight R का कितना आया था, आर बाई टू। इसका मतलब अगर आप इस पूरी सर्किट को रिप्लेस करके यहाँ आर लिखोगे तो यहाँ पर आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, R by two. R equivalent here will be R by two. ठीक है, बस इतना ही था। इसके आगे तो आपको क्या करना है आपको मालूम है। अब ये आर ये फोर पैरेलल में, तो four R upon four plus R, और फिर वो टू किसमें, सीरीज में, सीरीज में तो ऐड हो जाएगा प्लस टू। तो ये तीनों रेजिस्टेंस का इक्विवेलेंट किसके बराबर होने वाला है, आर बाई टू के। फिर आपने मैथमेटिक्स लगाई भैया, भाई साहब क्रॉस मल्टीप्लाई किया, इतना मैथमेटिक्स आता है, क्वाड्रेटिक बनी, क्वाड्रेटिक बनी तो दो रूट्स आएँगे, आर के दो रूट्स आएँगे, एक का वैल्यू आएगा 9.65 और एक नेगेटिव आएगा, उसको फेंक दो, कोई काम का नहीं है। ठीक है, तो पॉजिटिव वाली वैल्यू जो 9.65 आई वो आपने रख दी। अब ये आर की वैल्यू आई, आपको क्या चाहिए, आर बाई टू, तो R by two is four point eight two five is the answer. Main ये कैलकुलेशन नहीं पूछना चाह रहा था आपसे, ये दिमाग लगाना पूछना चाह रहा था इस क्वेश्चन में कि अगर यहाँ का रेजिस्टेंस आर होगा तो यहाँ का रेजिस्टेंस आर बाई टू होगा। चमका क्या? नहीं चमका तो कोई बात नहीं भाई साहब, एक और मेथड है। एक और मेथड क्या है, कॉमन सेंस। कैसे कॉमन सेंस? ये देखो, मान लो ये पूरे R R two R two R जो भी हैं, तो जो इक्विवेलेंट आपका रेजिस्टेंस आएगा वो कुछ कांस्टेंट इंटू आर आएगा। हो सकता है four point two R, three point two R, one by root two R, कुछ भी constant into R, this will be the R equivalent. ये दो पॉइंट के अबाउट आर इक्विवेलेंट आपका हो जाएगा कुछ constant into R. Are you getting my point? चलो, अब अगर आर की जगह मैंने x, two x, two x, four x, four x, eight x इस टाइप से लिख दिया, तो अगेन इस पूरे का भी वही कांस्टेंट इंटू एक्स आएगा, क्योंकि देखो ना एकदम सिमेट्रिक है, जैसे यहाँ पर सर्किट है सेम वैसे सर्किट है, बस यहाँ पर आर यूज किया था, यहाँ पर एक्स यूज किया रेजिस्टेंस के लिए। तो यहाँ पर जो आप बोलोगे इक्विवेलेंट हो जाएगा आपका आर इक्विवेलेंट, वो आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, सी इंटू एक्स। अब थोड़ा सा गौर करना भाई साहब, पास आओ पास आओ और ध्यान से सुनो। जब आर था तो कांस्टेंट इंटू आर, एक्स था तो कांस्टेंट इंटू एक्स। अब मैं अगर एक्स के जगह टू आर पुट कर दूँ तो इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, सी इंटू एक्स के जगह टू आर. अगर मैं यहाँ पर भी सब जगह टू आर पुट कर दूँगा तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, टू आर. चलो भाई साहब पुट करके देखते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं एक्स के जगह टू आर पुट कर दूँ तो टू आर, तो यहाँ पर two into two R four R, ये कितना बन जाएगा फोर आर, ये कितना बन जाएगा एट आर, ये कितना बन जाएगा eight R, and so on. ठीक है, एंड सो ऑन बढ़ते जाएगा। तो देखो अब जो सी इक्विवेलेंट है वो कितना बन जाएगा, आर इक्विवेलेंट कितना बन जाएगा, सी इंटू एक्स, एक्स के जगह टू आर, मतलब डबल ऑफ आर।
खुद सोचो, जब यहाँ का ये पूरे का आर इक्विवेलेंट कितना है, C इंटू आर, और यहाँ पर कौन सा सर्किट बन गया, देखो यहाँ तक का टू आर फोर आर, यहाँ से आगे का सर्किट ये बन गया, और यहाँ का इक्विवेलेंट कितना आ रहा है, टू टाइम सी आर। मतलब अगर इन दोनों पॉइंट के अबाउट, ध्यान से सुनो भाइयों, अगर इन दोनों पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट के अबाउट अगर आर इक्विवेलेंट आपका सी आर है, तो ये पॉइंट और ये पॉइंट के अबाउट आपका आर इक्विवेलेंट आ रहा है टू सी आर डबल। वही तो निकाला था अपन ने पहले भी, देखो कि अगर यहाँ का आर है तो यहाँ का आर बाई टू, मतलब यहाँ से यहाँ का डबल। तो ये अपन ने एक निकाला था सिमेट्रिक मेथड से और एक यहाँ पर निकाला कॉमन सेंस से, बाकी तो कैलकुलेशन पूरी की पूरी सेम है। चमका क्या? पक्का? कोई भी डाउट, किसी भी तरीके की तकलीफ हो तो भाई साहब कमेंट में बता देना, मैं उसके लिए आपको एक्सप्लेन, एक्सप्लेनेशन वीडियो एक और बना दूंगा, ठीक है। अगर ऐसे ही मजेदार सवाल आपके पास हैं और आप आके अटक गए हैं और आप चाहते हैं कि इतना ही सिंपल आपको उसका सॉल्यूशन मिले, तो देर किस बात की है, आप Telegram group, WhatsApp group join करो, वहां पर वो क्वेश्चन को पोस्ट करो। अगर मेरे को अच्छा मजेदार क्वेश्चन लगेगा तो ऐसा ही एकदम सिस्टमेटिक सॉल्यूशन आपके लिए मैं लेकर आऊंगा, ठीक है। तो तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।